पूरा जीवन ही रंगों से आंदोलित होता है और वास्तुशास्त्र में हम रंगों का प्रयोग निदान के लिए करते हैं। पिछले 25 वर्षों में जो मेरी ऑब्जर्वेशंस रही, मैंने क्या देखा कि वास्तु परफेक्ट घर बनाने के बाद भी लोगों को समस्याएं हो रही हैं, क्योंकि उन्होंने अलग-अलग दिशाओं में अलग-अलग रंग कर रखे थे। रंगों का वास्तु में बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण योगदान है। रंग अलग-अलग तत्वों द्वारा प्रदर्शित होते हैं। अग्नि का लाल रंग है तो जल का नीला, वायु यानी प्राणवायु, प्राणवायु हमें पेड़ों से मिलती है तो उनका रंग हरा होता है, तो हरा रंग है प्राणवायु का, वायु का। और आकाश जो है वो सफ़ेद रंग का है और पृथ्वी जो है वो पीले रंग की है। अगर जल की दिशा में यानी उत्तर दिशा में पीला रंग हो रखा है या लाल रंग जो कि अग्नि का रंग है, अगर ये हो रखा है तो जल की दिशा में वास्तु दोष पैदा हो जाता है। जल की दिशा आपको सेहत देती है, जल की दिशा आपको नए अवसर देती है, जल की दिशा संबंधों में जो सेक्स और प्रेम करने का भाव है वो देती है। अगर उत्तर दिशा में लाल रंग हो गया नॉर्थ नॉर्थ वेस्ट में, तो संबंधों में अरुचि पैदा हो जाती है, नए अवसर नहीं आते, सेहत खराब होने लगती है। ये सब उत्तर दिशा में रंगों का असंतुलित होने से होता है। और अगर आपने संतुलन बनाए रखा, यानी कि उत्तर दिशा में नीला रंग किया, दक्षिण दिशा में लाल रंग किया, तो ये तत्वों का संतुलन सही बैठा रहता है। तो वास्तुशास्त्र की दृष्टि से रंगों का बहुत महत्वपूर्ण योगदान है। आप देखिए, आपके घर में अगर सफ़ेद रंग का कोई ऑब्जेक्ट पूर्व दिशा में रखा हुआ है, जो कि लोगों के साथ आपकी एसोसिएशन को बनाता है, वो सफ़ेद रंग रखा हुआ उस एसोसिएशन को खराब करेगा, क्योंकि पूर्व दिशा संबंधों की दिशा है, लोगों के साथ एसोसिएशन की दिशा है। साउथ ईस्ट की दिशा अग्नि की दिशा है, और अगर वहां पर नीला या काला रंग है जो कि जल तत्व का है, तो कैश फ्लो में दिक्कतें आनी शुरू हो जाती हैं। अगर आप mahavastu के किसी भी किताब को पढ़ के अलग-अलग दिशाओं के जोन्स की जानकारी ले लेंगे, तो अगर वहां पर उस जोन के अनुसार रंग नहीं है तो वो जोन वास्तु दोष से ग्रस्त हो जाता है और आपको समस्याएं आने लगती हैं।
तो ध्यान रखिए, उत्तर दिशा में अगर कोई रंग करने हैं तो नीला या हरा किया जा सकता है। पूर्व दिशा में अगर रंग करना है तो हरा या लाल किया जा सकता है। दक्षिण दिशा में अगर रंग करना है तो लाल और पीला किया जा सकता है। पश्चिम दिशा में रंग करना है तो सफ़ेद और नीला किया जा सकता है। परंतु बाकी रंगों का प्रयोग वर्जित है। पूरे घर में ऑफ वाइट या क्रीम कलर या हल्का सफ़ेद, दुधिया सफ़ेद रंग किया जा सकता है, इससे कोई दोष पैदा नहीं होता। MahaVastu की कुछ किताबों को पढ़ के ये जानकारी ले लीजिए और हमेशा अपना वातावरण सुखद, सुंदर और स्वस्थवर्धक बनाए रखिए।